नमस्कार मैं पूजा यादव लेकर हाजिर हूँ आपके लिए चंडिगर्ण, हर्याना, पंजाब, हिमाचल और देश-दुनिया की कुछ बड़ी खबरें चलिए नज़र डालते हैं ताजा हेड्लाइन्स पर चंडिगर्ण के सेक्टर 25 में कोरोना का मामना सामने आने से शहर में कुल केस हुए 358 ट्राइसिटी के लगते खरड में 22 वर्षे यूवक कोरोना संकर्मित पाया गया पंचकुला में मंगलवार को मिले 5 नए कोरोना पॉजिटिव सभी दूसरे राजियों से अंबारा सेंट्रल जेल में दो कैदियों ने की आत्म हत्या जज़ पुलिस को मिली बड़ी कामियाबी बेश कीमती चंदन के तसकर को किया किरफतार हिमाचल में साड़े 500 से उपर पहुँचा संक्रमतों का आकड़ा 353 हुए स्वास्त चीन नहीं आ रहा दोखा देने से बाज लद्दाक में भारत के तीन सैनिक शहीद क्या ठारा जुन से दिल्ली में होगा लॉकडाउन ये खबर किती सची है बताएंगे विस्तार से शोपिया में देश के जावाजों ने तीन आतंकी किये धेर अब खबरे विस्तार से चंडीगड में आए दिन कोरोना के नए मामले सामने आ रहे हैं मंगलवार सुबह होते ही चंडीगड के सेक्टर 25 स्थित भासकर कलोनी के मकान नमबर 2520 के 35 वर्षिये निवासी में कोरोना वाइरस पाया गया व्यक्ति को इलाज के लिए अस्पताल में भरती करवा दिया गया है सूचना मिलते ही उस इलाके को पुलिस द्वारा सील कर दिया गया खरड के लांडरा रोड स्थित प्राइम सिटी के अपार्टमेंट निवासी 22 वर्षिये युवक संकरमित पाया गया है स्वास्ते विभाग ने ग्यान सागर अस्पताल बनूड में मरीच को भरती करवाया है पुलिस ने आसपास का इलाका सील कर दिया पंचकुला में मंगलवार को पांच करोना संकरमित मरीच मिले हैं जिनमें तीन दिल्ली से एक राजपुरा से और एक लखनव से है पंचकुला की सीविल सरजन डॉक्टर जस्जीत कोर ने इन मामलों की पुष्टी की है अंबाला के सेंटरल जेल से कैदियों की आतम हत्या का मामला सामने आ रहा है जहां सुभै केवल एक कैदि द्वारा ही आतम हत्या की बात सामने आई थी लेकिन मंगल बार अब दो कैदियों की मोत की सूचना जेल परशाशन ने दी है बल्देव नगर थाना पुलिस कारवाई कर रही है जजजर पुलिस द्वारा तसक्री करके ले जाई जा रही भारी मातरा में बेश कीमती चंदन की लकड़ी को बरामद किया है तसक्री करते एक आरूपी को भी गिरफतार किया गया है पकड़ी गई बेश कीमती चंदन की लकड़ी का वजन करीब दो टन है जिसकी कीमत लगभग 70 लाक रुपे बताई जा रही है हिमाचल परदेश में कुरोना संकर्मितों का आंकड़ा साड़े 500 से उपर हो गया है हालां की रहत की बाद यह है कि 353 संकर्मित लोग कुरोना को माद दे चुके हैं 24 दिन बाद एक साथ 38 कुरोना संकर्मित पाए गए लदाक में L.A.C. पर भारतिय और चीन नी सैनिकों के बीच सिंसक जड़ब हुई है इस जड़ब में एक अधिकारिस में तीन भारतिय जवान शहीद हो गए और चीन ने भी अपने पांच से निको दिये हैं इस घटना को लेकर रक्षा मंतरी राजनाथ सिंग ने CDS विपिन रावत के साथ एक बैठक की है क्या 18 जून से दिल्ली में लॉक डाउन लगेगा ये बिलकुल जूटी खबर है सोशल मीडिया पर आए दिन विपिन परकार की बेकार की सूचनाए वाइरल होती रहती है इनका कोई अचित तैन नहीं होता जहां ठीक ऐसी है एक सूचना इन दिनों फेस्बुक पर वाइरल हो रही है लोगों को P.I.B. ने सारी सचाई से रूब रूब करवाया है कि P.I.B. फैक्ट चेक ने जब इसकी जाच की तो मालूम चला कि ऐसा कोई फैसला नहीं लिया जा रहा कि लोगडाउन को लेकर फलाई जा रही सूचना निराधार है दक्षिन कश्मीर के शोपियां जिले में मंगलवार को सुरक्षा बलों के तलाश अभ्यान के बाद मुटवेड में तीन आतंक वादी धेर हो गए रक्षा मंतराले के प्रवक्ता करनल रजेश कालिया ने युनिवार्ता को इस बारे में विस्तार से बताया बॉलिवूड एक्टर सुषान सिंग राजपूत के सुसाइड के गम को उनकी भावी सुधा देवी बरदाश नहीं कर सकी सदमे में उनकी मौत हो गई उनकी मौत ठीक उस वक्त हुई जब मुंबई में शुषान्त कांदीम संसकार संपन हो रहा था अब तक के लिए इतना ही फिल ओटूंगी आपके लिए ताजा खबरे लेकर तब तक के लिए देखते रही अर्थप्रकास टीवी ताजा अपडेट्स के लिए अर्थप्रकास टीवी को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें